दोस्तों, आज बात करेंगे GST में ऐसे रेगुलर रजिस्टर्ड टैक्स पेयर जिनकी लाइबिलिटी है GSTR three B return को फाइल करने की। और ये आपको पता होगा कि GSTR three B return यदि आप ड्यू डेट के बाद फाइल करते हैं तो आप पर लेट फीस चार्ज की जाती है। इसके अलावा जिस पीरियड की आप GSTR three B return late file कर रहे हैं, ड्यू डेट के बाद फाइल कर रहे हैं, और उस पीरियड में यदि आपका कोई ऐसा टैक्स बनता है जो कि आपको इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर से पे करना है तो उस पर भी आपको इंटरेस्ट पे करना होता है उतने दिन के लिए जितने दिन आपने डिले किया है GSTR three B return को फाइल करने में। अब दोस्तों यहाँ पर मार्च 2021 और अप्रैल 2021 की GSTR three B return के लिए आपको लेट फीस और इंटरेस्ट में कुछ छूट दी गई है। क्या छूट दी गई है उस बारे में आपको बताएंगे। दोस्तों मैं यहाँ पर गुड्स एंड सर्विस टैक्स की साइट पर हूँ, यानी GST पोर्टल पर हूँ, और यहाँ पर जो बताया गया है उसी माध्यम से आपको बताते हैं कि यदि आप मार्च 2021 और अप्रैल 2021 की GSTR three B return due date के बाद फाइल करते हैं तो आपको क्या छूट दी जाएगी और लेट फीस में और इंटरेस्ट में आपको क्या छूट दी जाएगी। इसके लिए दोस्तों यहाँ पर नोटिफिकेशन नंबर आठ बटा दो हज़ार इक्कीस और नौ बटा दो हज़ार इक्कीस के माध्यम से आपको छूट दी गई है लेट फीस में और इंटरेस्ट में, किसके लिए क्या छूट रहेगी है ना, वो आपको बताते हैं। यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है relaxation to normal tax payers in filing of monthly return in form GSTR three B, यानी ऐसे रेगुलर टैक्स पेयर जो कि अपनी GSTR three B return monthly basis पर फाइल करते हैं उनके लिए इंटरेस्ट और लेट फीस में क्या छूट दी गई है वो जानते हैं। सबसे पहले यहाँ पर देखेंगे टैक्स पीरियड मार्च 2021, मार्च 2021 टैक्स पीरियड की बात करें, GSTR three B return की बात कर रहे हैं, और जिनका turnover more than five crore rupees, जिनका टर्नओवर 5 करोड़ रुपए से ज्यादा रहा है प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर में, तो उनकी जो ड्यू डेट थी वो 20 अप्रैल थी और ड्यू डेट 20 अप्रैल ही रहेगी, है ना। तो ड्यू डेट को एक्सटेंड नहीं किया गया है, कंडीशनल आपको लेट फीस और इंटरेस्ट में छूट दी गई है ना। तो उनकी जो ड्यू डेट है वो 20 अप्रैल ही रहेगी, लेकिन यदि वे 20 अप्रैल की जगह पर 5 मई 2021 तक भी अपनी GSTR three B return file कर देते हैं तो उन पर कोई भी लेट फीस चार्ज नहीं की जाएगी, यानी ये डेट निकल चुकी है, है ना। तो 5 मई 2021 तक यदि इन्होंने अपनी GSTR three B return file कर दी होगी तो उन पर कोई भी लेट फीस चार्ज नहीं हुई होगी। और इसके अलावा इंटरेस्ट की बात करें तो 20 अप्रैल इनकी ड्यू डेट है और 20 अप्रैल के बाद यदि ये फाइल करते हैं तो फर्स्ट 15 दिन के लिए इन पर 9% जो इंटरेस्ट है वो एप्लीकेबल होगा। उसके अगले 15 दिन के लिए इनको 18% के हिसाब से इंटरेस्ट पे करना होगा और उसके बाद इनको 18% के हिसाब से ही इंटरेस्ट पे करना होगा यदि इनको कोई ऐसी लाइबिलिटी बनती है जो कि इनको इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर से पे करनी थी, है ना। तो आपको समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं मार्च 2021 पीरियड की ही, किनके लिए अप टू 5 करोड़ रुपीस, यानी जिनका टर्नओवर प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर में 5 करोड़ रुपए तक रहा था, वो मार्च 2021 की जो उनकी GSTR three B return है उनको फाइल करने की, उसको फाइल करने की जो ड्यू डेट थी वो 20 अप्रैल रहती और ड्यू डेट अभी भी 20 अप्रैल ही है।
इसको एक्सटेंड नहीं किया गया है, लेकिन यदि ये अपनी GSTR three B return March 2021 की 20 मई 2021 तक फ़ाइल कर देते हैं तो इन पर कोई भी लेट फ़ीस चार्ज नहीं की जाएगी। अब आपको एक बात यहाँ पर ध्यान से समझना है कि जो ड्यू डेट्स हैं वो एक्सटेंड नहीं की गई हैं। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब कि ये है कि जो ड्यू डेट है वो ड्यू डेट वही है जो कि रहती, इसको एक्सटेंड नहीं किया गया है, लेकिन यहाँ पर कंडीशनल आपको लेट फ़ीस में छूट दी गई है। इसका मतलब ये है कि 20 अप्रैल जो आपकी ड्यू डेट थी तो वो ड्यू डेट वही रहेगी, है ना, इसको एक्सटेंड नहीं किया गया है। लेकिन यदि आप 20 मई 2021 तक फ़ाइल कर देते हैं तो इसका आप लाभ ले सकते हैं, आप पर कोई भी लेट फ़ीस चार्ज नहीं की जाएगी। लेकिन 20 मई को आप चूक गए और 21 मई को यदि आप GSTR three return file करने जाते हैं तो आप पर एक दिन की लेट फ़ीस चार्ज नहीं की जाएगी। आप पर जो लेट फ़ीस चार्ज की जाएगी वो ड्यू डेट, जो ओरिजिनल ड्यू डेट है उसी से आपको चार्ज की जाएगी, यानी 21 अप्रैल से ही आपको लेट फ़ीस चार्ज की जाएगी और फिर आपको 21 अप्रैल से लेकर 21 मई यानी 30 दिन के लगभग आपको लेट फ़ीस देनी होगी। तो ये आपको समझना होगा क्योंकि ड्यू डेट को एक्सटेंड नहीं किया गया है, आपको कंडीशनल लेट फ़ीस में छूट दी गई है, यानी जितनी डेट आपको इस जगह पर शो हो रही है, है ना, उस डेट तक आप फ़ाइल कर देंगे तो आप पर कोई लेट फ़ीस चार्ज नहीं की जाएगी। इस डेट को यदि आप चूक जाते हैं, इस डेट के बाद फ़ाइल करते हैं तो जो ओरिजिनल ड्यू डेट है उसी से आपको लेट फ़ीस देनी होगी। इसका बाद इंटरेस्ट की बात करें तो यहाँ पर इंटरेस्ट फ़र्स्ट पंद्रह दिन के लिए ऐसे जो टैक्स पेयर हैं जिनका टर्नओवर प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर में पाँच करोड़ रुपए से कम रहा था, है ना, या पाँच करोड़ रुपए तक रहा था, तो फ़र्स्ट पंद्रह दिन के लिए उनकी कैश लाइबिलिटी यदि कोई बनती है तो फ़र्स्ट पंद्रह दिन के लिए उनको कोई भी इंटरेस्ट पे नहीं करना है। उसके बाद अगले पंद्रह दिन के लिए उनको नाइन परसेंट के हिसाब से जो इंटरेस्ट है वो पे करना है, उसके बाद अट्ठारह परसेंट के हिसाब से उनको इंटरेस्ट पे करना है, है ना। तो आपको समझ में आ गया होगा मार्च पीरियड के बारे में। अब बात करते हैं ऐसे टैक्स पेयर की जो कि अपनी GSTR three B return quarterly basis पर फ़ाइल करते हैं, उनके लिए क्या कहा गया है। Relaxation in filing of form GSTR three B quarterly by tax payer under QRMP scheme. तो ऐसे रेगुलर टैक्स पेयर जिन्होंने की क्यूआरएमपी स्कीम को ऑप्ट किया है मार्च पीरियड के लिए, उनकी GSTR three B return कब तक फ़ाइल कर देंगे तो उन पर लेट फ़ीस नहीं लगेगी और इंटरेस्ट कितना लगेगा वो जानते हैं। अब देखिए यहाँ पर क्यूआरएमपी स्कीम के बारे में बात की जा रही है, यानी जो अपनी quarterly GSTR three B return file करेंगे, टैक्स पीरियड है मार्च, यानी जनवरी टू मार्च क्वार्टर की, जनवरी टू मार्च 2021 क्वार्टर की जो GSTR three B return है, है ना, यहाँ पर देखिए फॉर्म GSTR three B, तो मार्च दो, जनवरी टू मार्च 2021 की quarterly GSTR three B return को फ़ाइल करने की उनकी ड्यू डेट 22 और 24 रहती थी, यानी ग्रुप ए में जो स्टेट्स हैं उन स्टेट्स के जो रेगुलर टैक्स पेयर है उनकी डेट 22 रहती थी, और ग्रुप बी में जो स्टेट है उन स्टेट में जो भी रेगुलर टैक्स पेयर है उनकी डेट 24 रहती थी। तो यदि आपकी 22 है या 24 तारीख थी तो वो अभी भी उतनी ही है, यानी मार्च 2021 यानी जनवरी टू मार्च 2021 क्वार्टर की GSTR three B return को फ़ाइल करने की जो ड्यू डेट है वो 22 और 24 अप्रैल ही है। लेकिन आपको कंडीशनल यहाँ पर लेट फ़ीस में छूट दी गई है, वो क्या है कि आप 22 अप्रैल और 24 अप्रैल की जगह 22 मई को फ़ाइल करते हैं 22 मई तक फ़ाइल कर देते हैं या 24 मई तक फ़ाइल कर देते हैं तो आप पर कोई भी लेट फ़ीस चार्ज नहीं की जाएगी। यानी आपको समझना होगा जिनकी जनवरी टू मार्च क्वार्टर की GSTR three B return को फ़ाइल करने की ड्यू डेट 22 अप्रैल थी, वे यदि 22 मई तक अपनी GSTR three B return file कर देते हैं तो उन पर कोई भी लेट फ़ीस चार्ज नहीं की जाएगी। और जिनकी ड्यू डेट 24 मई 24 अप्रैल रहती है ना, तो जिनकी ड्यू डेट 24 अप्रैल रहती वो यदि 24 मई तक अपनी GSTR three B return January to March quarter की फ़ाइल कर देते हैं तो उन पर कोई भी लेट फ़ीस चार्ज नहीं की जाएगी। इसके बाद यदि इस डेट को चूक जाते हैं तो फिर जो आपको छूट दी गई उस छूट का आप लाभ नहीं ले पाएँगे, है ना, क्योंकि ड्यू डेट को एक्सटेंड नहीं किया गया। फिर आप पर जो लेट फ़ीस चार्ज की जाएगी वो ड्यू डेट से ही चार्ज की जाएगी, है ना। और बात करते हैं इंटरेस्ट की, जनवरी टू मार्च क्वार्टर की आप अपनी GSTR three B return file करने जा रहे हैं और उसमें आपकी कोई इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर से लाइबिलिटी बनती है पे करने की, तो फ़र्स्ट पंद्रह दिन के लिए आपको कोई भी इंटरेस्ट पे नहीं करना है। उसके अगले पंद्रह दिन के लिए आपको नाइन परसेंट के हिसाब से इंटरेस्ट पे करना है और फिर उसके बाद आपको अट्ठारह परसेंट के हिसाब से इंटरेस्ट पे करना है। तो मार्च पीरियड के बारे में आपको समझ में आ गया होगा, मंथली टैक्स पेयर और क्वार्टरली टैक्स पेयर दोनों के बारे में मैंने आपको बता दिया। अब बात करते हैं अप्रैल 2021 पीरियड के लिए। तो यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं मंथली रिटर्न जो GSTR थ्री फ़ाइल करते हैं ना, तो अप्रैल 2021 की। अब यहाँ पर बात करते हैं सबसे पहले जिनका टर्नओवर पाँच करोड़ रुपए से ज़्यादा है, यानी अप्रैल 2021 पीरियड की बात करें तो जिनका टर्नओवर पाँच करोड़ रुपए से ज़्यादा है उनकी जो ड्यू डेट है वो 20 मई है और अभी भी 20 मई है, इसको एक्सटेंड नहीं किया गया। तो 20 मई उनकी ड्यू डेट है और 20 मई उनकी ड्यू डेट है, लेकिन उनको छूट दी गई लेट फ़ीस में कितनी, 4 जून 2021 तक। यदि वो 4 जून 2021 तक अपनी अप्रैल पीरियड की GSTR three B return file कर देते हैं तो उन पर कोई भी लेट फ़ीस चार्ज नहीं की जाएगी। और इसके बाद यदि फ़ाइल करते हैं वो अपनी GSTR three B return तो ये छूट उनको नहीं मिलेगी। फिर उन पर जो लेट फ़ीस चार्ज की जाएगी वो जो ड्यू डेट है उसी ड्यू डेट से उनको चार्ज की जाएगी। और यदि इनकी कोई कैश लेजर से लाइबिलिटी को पे करने की करना है इनको, तो नाइन परसेंट फ़र्स्ट पंद्रह दिन के लिए इनको नाइन परसेंट के हिसाब से इंटरेस्ट पे करना होगा, उसके अगले पंद्रह दिन के लिए अट्ठारह परसेंट के हिसाब से इनको इंटरेस्ट पे करना होगा और उसके बाद अट्ठारह परसेंट के हिसाब से इनको इंटरेस्ट पे करना होगा। ठीक है ना। तो ये समझ में आ गया किसके लिए, जिनका टर्नओवर पाँच करोड़ रुपए से ज़्यादा है। अब बात करते हैं अप्रैल 2021 की GSTR three B return के बारे में, जिनका टर्नओवर प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर में पाँच करोड़ रुपए तक रहा था, तो उनकी जो ड्यू डेट है वो 20 मई रहती और 20 मई ही है, यानी इसको एक्सटेंड नहीं किया गया है। 20 मई इनकी जो ड्यू डेट रहती वही है। लेकिन यदि ये अपनी GSTR three B return 19 जून 2021 तक फ़ाइल कर देते हैं तो इन पर कोई भी लेट फ़ीस चार्ज नहीं की जाएगी और इसके बाद यदि फ़ाइल करते हैं तो ड्यू डेट से ही इनको लेट फ़ीस पे करनी होगी। और इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर से यदि इनकी कोई लाइबिलिटी बनती है तो फ़र्स्ट पंद्रह दिन के लिए इनको कोई भी इंटरेस्ट पे नहीं करना है, उसके अगले पंद्रह दिन के लिए इनको नाइन परसेंट के हिसाब से इंटरेस्ट पे करना है और फिर उसके अगले पंद्रह दिन के लिए इनको अट्ठारह परसेंट के हिसाब से इंटरेस्ट पे करना है। तो ये तो होगी मंथली रिटर्न अप्रैल 2021 के बारे में कि अप्रैल 2021 की GSTR three B return आप कब तक फ़ाइल कर सकते हैं बिना लेट फ़ीस के और कितना आपको इंटरेस्ट पे करना है। अब बात करते हैं क्वार्टरली के बारे में।
अब देखिए यहाँ पर है टैक्स पीरियड, किन की बात की जा रही है, क्यूआरएमपी स्कीम जिन्होंने ऑप्ट कर रखा है। तो जो क्यूआरएमपी स्कीम ऑप्ट कर जिन्होंने कर रखी है वो अपनी GSTR three B return तो क्वार्टरली बेसिस पर फाइल करेंगे, यानी अप्रैल टू जून की जुलाई में फाइल करेंगे। तो अप्रैल में उनको फाइल तो नहीं करना है, लेकिन जो भी चीज़ है कंडीशन है वो बताई गई है यहाँ पर। टैक्स पीरियड है अप्रैल 2021, किन के लिए, क्यूआरएमपी स्कीम वालों के लिए। अब क्यूआरएमपी स्कीम जिन्होंने ऑप्ट की है तो वो क्या करते हैं, रिटर्न तो अपनी GSTR three B return जो है वो क्वार्टरली बेसिस पर फाइल करेंगे, लेकिन यदि अप्रैल मंथ में उनकी कोई लाइबिलिटी बनती है इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर से पे करने के लिए, तो उसके लिए उनको P M T zero six से उसको पे करना था, है ना। तो इसकी जो ड्यू डेट है वो 25 मई रहेगी, है ना, 25 मई है। लेकिन 25 मई तक यदि वो अपनी जो आप उनकी लाइबिलिटी है जो उनको इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर से चालान बनाकर टैक्स पे करना है, है ना, P M T zero six file करना है, तो 25 मई उसकी ओरिजिनल ड्यू डेट रहती थी, तो ड्यू डेट 25 मई है। लेकिन इसके बाद अगले 15 दिन तक यदि वो P M T zero six में जाकर अपना पेमेंट करते हैं तो उस पर उन पर कोई भी इंटरेस्ट उनको पे नहीं करना है। इसके बाद अगले 15 दिन के लिए उनको 9% के हिसाब से इंटरेस्ट पे करना है और उसके अगले 15 दिन के लिए उनको 18% के हिसाब से इंटरेस्ट पे करना है, है ना। late fees की तो बात ही नहीं है क्योंकि अप्रैल में वो अपनी G S T R three B return file नहीं करेंगे, अप्रैल टू जून क्वार्टर की जुलाई में फाइल करेंगे। तो आपको समझ में आ गया होगा कि अप्रैल 2021 के लिए जिन्होंने क्यूआरएमपी स्कीम को ऑप्ट किया है उनके लिए क्या कंडीशन रहेंगी टैक्स को पे करने की, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं कंपोजिशन स्कीम के बारे में, है ना। तो यहाँ पर बताया गया है for quarter January to March 2021, यानी जनवरी टू मार्च 2021 की बात की जा रही है, किसके लिए, जीरो कंपोजिशन टैक्सेबल पर्सन है जो कि C M P zero eight file करते हैं। तो यहाँ पर बताया गया है for quarter of January to March 2021 instead of eighteen April 2021 composition tax payers can now file their quarterly return in form G S C M P zero eight without interest up to third May. तो ये तो आपको पता होगा, जो भी कंपोजिशन टैक्सेबल पर्सन है C M P zero eight file करते हैं तो उन पर कोई भी late fees चार्ज नहीं की जाती, लेकिन उनको इंटरेस्ट पे करना होता है। तो यहाँ पर उनकी जो ड्यू डेट है जनवरी टू मार्च क्वार्टर की वो 18 अप्रैल ही है, लेकिन यदि वे 18 अप्रैल की जगह 3 मई तक फाइल कर देते, है ना, जिन्होंने 3 मई तक फाइल कर दी होगी तो उन पर कोई भी इंटरेस्ट नहीं लगा, ठीक है। With nine percent reduce interest between fourth May to eighteen May, और यदि 4 मई से लेकर 18 मई के बीच में फाइल करते हैं तो 18% की जगह उन पर 9% जो है उनको इंटरेस्ट पे करना है, ठीक है ना। इसके बाद 18% इंटरेस्ट फ्रॉम 19 मई 2021 और 19 मई और इसके बाद यदि वो अपना C M P zero eight January to March quarter का फाइल करते हैं तो उन पर 18% उनको इंटरेस्ट पे करना है। नॉर्मल इंटरेस्ट जो कि 18% अभी भी लगता है तो वो आपको 18% के हिसाब से ही इंटरेस्ट पे करना है। तो ये C M P zero eight के बारे में मैंने आपको बता दिया। तो दोस्तों आशा है कि आज का जो मैं आपको बताना चाहता था वो आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें। धन्यवाद।